हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएं। ते दिन गए अकारथी संगत भई न संत, प्रेम बिना पशु जीवना, शक्ति बिना भगवंत। नमस्कार दोस्तों, मैं Aadi Ganesh आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। स्नातक स्तर वाली जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें jhanlakshmikedh है राजेन्द्र यादव द्वारा कृत जो कहानी है उसकी। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को जोड़ें। चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के प्रश्नों की। गोविंद बाबू बड़ी देर तक पढ़ाई हो रही है, आजकल jhanlakshmikedh है कहानी में इस कथन में भाव है। तो यहाँ पर इस कथन के अंदर व्यंग्य का भाव है। उसके गालों पर आंसुओं की लकीर सूख गई है, उसके होंठ पपड़ा गए हैं, चेहरा मुरझा गया है और रेशमी बाल मकड़ी के जाले जैसे लगते हैं। जो jhanlakshmikedh है कहानी में ये पंक्तियाँ किसके लिए प्रयुक्त हुई है? तो ये सभी पंक्तियाँ लक्ष्मी के लिए प्रयुक्त हुई है। jhanlakshmikedh है कहानी में लाला रूपाराम के बेटे का नाम था रामस्वरूप। रूपाराम के बेटे का क्या नाम है? रामस्वरूप। क्या सुनकर गोविंद की आत्मा खाक हो जाती है? तो मुंशी जी शब्द सुनकर गोविंद की आत्मा जो खाक हो जाती है। अगर कोई उसे मुंशी जी बोलता है तो उसकी आत्मा जो खाक स्वरूप हो जाती है या उसे अच्छा नहीं लगता बिल्कुल। jhanlakshmikedh है कहानी में लक्ष्मी के भाई राम स्वरूप की आयु थी आठ वर्ष। इसके घर में एक चंडी जो है ना, उसे उसके साथ सबका निर्वाह नहीं हो सकता। कहानी में उक्त पंक्तियाँ किसने कही? तो चौकीदार दिलावर सिंह ने ये कहा। लक्ष्मी पूजन का साया सुनकर गोविंद को अपने गांव किस औरत का ध्यान आया? तो अपने गांव की विधवा तारा का ध्यान आया था उसे। jhanlakshmikedh है कहानी में हिस्टीरिया की शिकार कौन थी? लक्ष्मी। लक्ष्मी है जो हिस्टीरिया की शिकार हो गई थी। लाला मोहल्ला जो कंजूस होगा वही तो रईस होगा, ये कथन है मिस्त्री सलीम का। jhanlakshmikedh है कहानी में चौकीदार के अनुसार लाला रूपाराम की कमाई थी बारह से पंद्रह हजार। jhanlakshmikedh है कहानी में लाला रूपाराम के भाई का क्या नाम था? रोचूराम। उछलती कूदती बुरी बुरी गालियां देती, बेमतलब रोती हंसती, चीज़ें उठा उठा कर इधर उधर फेंकती, ये सारी की सारी पंक्तियां किसकी विशेषता बताती है? लक्ष्मी की विशेषता बताती है। लाला रूपाराम किस प्रवृत्ति का व्यक्ति था? कंजूस प्रवृत्ति का।
गोविंद का नाम कहाँ आ गया था? तो गोविंद का नाम है जो विश्वविद्यालय के नोटिस बोर्ड पर <coughs> आया था। jhanlakshmikedh कहानी का मुख्य पात्र है लक्ष्मी। बस उसकी शादी होनी थी कि सारा खेल उजड़ गया। यहाँ पर उसकी शब्द किसके लिए आया है? तो गोरी के लिए आया है। और गोरी किसकी बेटी थी ये आप बताना। jhanlakshmikedh कहानी में रोचूराम की बेटी का क्या नाम है? गोरी। ठीक है, ये यहीं पर अगला प्रश्न आ गया। राजेन्द्रयादव ने अपनी पत्नी मन्नू भंडारी के साथ कौन सा उपन्यास लिखा था? तो एक इंच मुस्कान जो उपन्यास है राजेन्द्रयादव ने अपनी पत्नी मन्नू भंडारी के साथ मिलकर लिखा था। jhanlakshmikedh कहानी किस प्रकार की है ये? तो एक मनोवैज्ञानिक कहानी है। jhanlakshmikedh कहानी में किस संवेदना को वर्णित किया गया है? तो पौराणिक मत के चलते, पुरानी मान्यताओं के चलते एक लड़की का जीवन <coughs> नर्क बना देना, यह संवेदना इसमें दर्शाई गई है। लक्ष्मी मानसिक अवसाद की शिकार क्यों हो जाती है? तो घर में एक जगह बंद कर देने के कारण, बंद रह, बंदी रहने के कारण वो मानसिक अवसाद की शिकार है जो हो जाती है। लक्ष्मी का विवाह करते ही उसकी सारी श्री और संपदा भी उसका साथ छोड़कर चली जाएगी। इस तरह की संकीर्ण मानसिकता कहानी jhanlakshmikedh में किसकी है? तो लाला रूपाराम की है ये। गोविंद रूपाराम के यहाँ क्या काम करता है? मुनीम का। मैं तुम्हें प्राणों से अधिक प्यार करती हूँ, मुझे यहाँ से भगा ले चलो, मैं फांसी लगाकर मर जाऊंगी। इन तीन पंक्तियों को रेखांकित करे किसने किसको दिया? तो इन तीन पंक्तियों को रेखांकित करके <coughs> लक्ष्मी ने गोविंद को दिया था पत्रिका में माध्यम से। लाला रूपाराम और गोविंद के पिता के मध्य क्या संबंध था? तो उनके दोनों के मध्य था मित्रता का संबंध। लक्ष्मी द्वारा रेखांकित की हुई अंतिम पंक्ति थी कि मैं फांसी लगाकर जान दे दूंगी। ये आखिरी पंक्ति थी जिसको उसने रेखांकित <coughs> किया था। लाला रूपाराम के किसका व्यापार था? तो चक्की का व्यापार था। नीली स्याही से अंकित की हुई पत्रिका में कितनी पंक्तियां थी? तीन पंक्तियां। नीली स्याही से उनको अंडरलाइन करके रेखांकित करके दिया था। गोविंद की आयु थी बीस बाईस साल के करीब। सलीम का क्या कार्य था? तो रिक्शे जो पंचर हो जाते थे उनको पंचर निकालने का, पंचर लगाने का कार्य था सलीम का। और अली अहमद का क्या काम था? रिक्शे ठीक करने का। jhanlakshmikedh इस कहानी का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो इस कहानी का जो उद्देश्य है वो है लक्ष्मी जैसी अनेकानेक लड़कियों की व्यथा का वर्णन है जो इस कहानी के माध्यम से करना, यही उसका उद्देश्य है। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे इस कहानी के विशेष प्रश्न। अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।